मुझा अच्छा और बढ़िया होगा तो दोस्तों सबसे पहले मेरी तरफ से आपको और आपके परिवार को दिपावली की बहुत सारी शूप कामना है तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने माला हूँ अगर आपके पास C3 डिवाइस होए है रियल्मी C3 डिवाइस या फिर आप उसको पर्चेस करना चाते हो तो दोस्तों इस डिवाइस में प्रिफायर जो गेमें किस तरीके से वर्क करता है क्या उसमें हमें लाइग वगेरे दिखाई देता है क्या यह 60 पर चलता है और क्या हमें इस वीडियो में बताने माला हूँ और साथे साथ दोस्तों मैं आपको सेटिंग भी बताने माला हूँ जिसकी वजह से हम 60 पर गेमपले खेल सकते हैं और साथी साथ हमें यह ज्यादा इस्यू नहीं दिखाए देगा यह सब जो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो आपको वीडियो एंड तक देखने हैं और वीडियो अच्छे लगते हैं वीडियो को आपको लाइक करना है तो दोस्तो गेम में जो सबसे पहली सेटिंग है ग्रापिक्स की स्मूथ वाली उस पर मैं आपको गेमपले दिखा दे तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्मूथ पर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर कोई भी 60fps वगरा का ओप्शन है ओ इनेबल नहीं रहता नार्मल जो है स्मूथ हमें यहाँ स्मूथ ने समय यहाँ पर देखने को मिलता है और दोस्तो आप स्क्रिम पर देख पा रहे होगा यह जो है गेमपले हमें स्मूथ के मोड पर देखने को मिलता है हमें यहाँ पर लाग वगरा देखने को मिलता है जो कि हमारा 60fps अभी तक नहीं है इसके वजुक्य से हमें ग्राफेक से जाफे में लाइक सबल करेंग दिखा कर दों कर देगा हमें दूसरी बात स्वारी हमें इस लिए अच्षा ल्हां मिलतक है अच्छा फॉट्वाला करें और उसके बात दोस्तों एकूण ज़रूरत नहीं है तो आपको यहां पर दोस्तों में सेटिंग बता तो कौन से सेटिंग आपको यूज़ करनी है और कौन से सेटिंग पर जो हमें अच्छा एक पिस यहां पर देखने को मिलता है सो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको मेरे सेटिंग शेयर करता हूँ जो सेटिंग में यहाँ यूज करता हूँ सबसे पहले आपको सेटिंग में दोस्तों अल्ट्रा पर सेट करने हैं ग्राफिक की सेटिंग उसके बात में आपको जो ब्रैटलेस ब्रैटनिस रखना है दोस्तों तगड़ा होना चाहिए तभी शाड़ो अच्छे तरीके से रेंडर होती है तो हमें यहां पर दोस्तों लाइग वगेरा दिखाई नहीं देगा जगर आप यह ओप्शन्स आपके डिवाइस में कर लेते हो तो दोस्तों में आपको सिंपली यहां पे गेंप्ले दिखा देथा दिखाई देगा क्योंकि दोस्ते आप एप्श हाइए हो चुकिए और ग्राफिक्स बीजो इंप्रू हो चुका इसकी वजह से हमें यहां पर थोड़ा बैटर देन का इश्यू दिखाई देगा अगर आप अगर स्मूथ के मोड़ पे खेलते हो तो आपको वहां पे बैटर इश्यू इतना ज्यादा दिखाई नहीं देगा मगर आप अगर आप चार्जिंग यूज करते हो गेमिंग के दोरान तो बेशक आपको यहां पर हिटिंग का इश्यू दिखाई देगा ज्योंकि हमें लगबग सभी डिवाइस में देखने को मिलता है चार्जिंग के साथ स देखने और आप दुसरी डिवाइस पर्चेस करना चाया रहे हो और साथ अगर आपका बजेट कम है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यह डिवाइस जो है आप ले लो कोई दिक्कत नहीं गेमिंग जो है बढ़िया हो जाती हमारे फ्रीफाय के मामने में दूस्तों मैं क आपको जो है गेमिंग के दोरान फ्रेम डॉप का विशु कहीं पर दिखाई नहीं देगा तो अगर आप फ्रीफायर खेलते हो तो इस डिवाइस में आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और दोस्तों उम्हीद करता हो कि आपको व्डियो पसंद अगर आपको कुछ इस्शू हो या फिर कुछ आपको सवाल हो तो इस डिवाइस के बारे में और गेम्प्ले के बारे में तो मुझे कमेंट सक्षिन में जरूर पूछे तो मैं मिलताओ आपको अगले वडियो में तब तक के लिए बाए-बाए